Hey guys, welcome to channel UPSSSC ka ADDA. I hope you are doing well and your preparation is also going well. तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आज हम बात करने वाले हैं drainage pattern यानी कि अपवाह प्रतिरूप के बारे में। पोस्ट के माध्यम से मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि हम आने वाली वीडियो में इस टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। वैसे तो हमने जो ड्रेनेज सिस्टम है हमारा उसके बारे में पहले ही एक वीडियो अपलोड कर रखी है, जिसमें हिमालयन रिवर और पेनिनसुलर रिवर के बारे में हमने डिस्कस किया था। तो आज हम बात करेंगे पैटर्न के बारे में। 14 पैटर्न है, उसको बारी-बारी और डिटेल में हम समझेंगे कि किस तरीके से ये पैटर्न हमारे यहाँ हैं नदियों में। तो अगर आप कर रहे हैं किसी भी EXAM की तैयारी लाइक UPPSC RO aro या फिर उत्तराखंड RO aro या फिर एसएससी की सीजीएल या सीएचएसएल सीपीओ किसी की भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो उन सब में ये टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्वेश्चंस यहाँ से ज़रूर बनता है। तो इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें आ, समझना होगा कि भाई जो पैटर्न होता है drainage pattern वो होता क्या है। तो किसी क्षेत्र की नदियों की ज्यामितीय व्यवस्था, ज्यामितीय मतलब ज्योमेट्रिक, ठीक है, व्यवस्था मतलब अरेंजमेंट को जल अपवाह प्रतिरूप कहते हैं, ठीक है, drainage pattern कहते हैं। जो ज्योमेट्रिक अरेंजमेंट है नदियों का उसी को हम drainage pattern कहते हैं। जल अपवाह प्रतिरूपों पर चट्टानों की कठोरता और उनके प्रतिरोध, यानी कि वो उसको रोकता है कोई भी चीज, जैसे सामने कोई चीज आ गई तो वो अपना डायरेक्शन चेंज कर देगा। चट्टानों की संरचना, अपक्षय तथा अपरदन, जलवायु, जलचक्र, भूगर्भीय इतिहास इत्यादि का प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जो है पूर्वानुवर्ती अपवाह प्रतिरूप, यानी कि इसको इंग्लिश में कहें तो एंटीसीडेंट ड्रेनेज सिस्टम कहते हैं इसको, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, ये वे जलधाराएं हैं जो कि स्थल खंड के उत्थान होने पर भी अपने पहले मार्ग को ही अपनाती हैं, ठीक है। यानी कि अगर मान लो कि यहाँ पर ये नदी आ रही है बह के और ये ऐसे आई, ठीक है, इससे टकराई, ये कोई भी पत्थर है कुछ भी है, तो ये इसको काटते हुए आगे को निकल जाएगी, ठीक है, अपने पहले स्थान से ही जाएगी, ठीक है। तो जैसे कि अब इसमें कौन कौन सी नदियां आती हैं, सिंधु है, ठीक है, यहाँ देख लेते हैं हम, सिंधु है इसमें, ठीक है, और गंगा है, ब्रह्मपुत्र है, ठीक है, आदि नदियां इसमें आती हैं। काफी लंबी लाइन है, मैंने क्वेश्चंस जो है टेलीग्राम पर करा भी रखे हैं और नोट्स के रूप में मैंने ये दे भी रखे हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ सारी नदियों का नाम लिखूंगा तो लंबी हो जाएगी वीडियो, ठीक है। तो यहाँ हम आदि लिख के इसको एंड करते हैं। तो सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र, सतलज, तीस्ता, घाघरा, काली व गंडक जो है वो इसकी आ, इस तरीके की नदियां हैं जिसे हम कहते हैं एंटीसीडेंट ड्रेनेज, ठीक है। और ये मतलब हिमालय के उत्थान से पूर्व ही, मतलब पहले थी, यानी कि जब हिमालय हमारा बना था उससे पहले की ये नदियां हैं, ठीक है। इस अपवाह प्रतिरूप की नदियों द्वारा सरिता अपहरण का भी उदाहरण प्रस्तुत किया जाता है, ठीक। तो I hope कि आपको ये एंटीसीडेंट ड्रेनेज जो है वो समझ में आया होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट वाला जो है अध्यारोपित अपवाह प्रतिरूप या फिर सुपर इम्पोज्ड drainage pattern, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, नदियां अपनी ऊपरी संरचना में निर्मित घाटी को घाटी का आरोपण निचली संरचना में करती हैं, ठीक है, चाहे वो किसी प्रकार की संरचना क्यों ना हो, ठीक है। अब जैसे हम बात करें दामोदर नदी की, दामोदर, ठीक है, दामोदर है इसका एग्जाम्पल, सोन नदी है, ठीक है, या फिर चंबल है, ठीक है। ये सुपर इम्पोज drainage pattern को फॉलो करती हैं ये सारी नदियां। बहुत सारी नदियां हैं इसमें, बनास है, गोदावरी है, कृष्णा है, नर्मदा है, ठीक है। तो ये सारी नदियां जो हैं सुपर इम्पोज्ड ड्रेनेज सिस्टम को फॉलो करती हैं। क्लियर, ठीक है। अब इसमें देखें अगर हम तो इसका जो नदियों का क्षेत्र जो है वो वृद्ध हिमालय की उत्पत्ति के बाद, ठीक है, ये बाद का है। हमने अभी जो एंटीसीडेंट पढ़ा वो पहले का है, उनका उत्पत्ति मतलब वो नदियां पहले से हैं, हिमालय से पहले से, ये हिमालय के बाद की नदियां हैं, ठीक है, क्लियर। उत्पत्ति के बाद क्रेटिशियस तथा एओसिन काल के ज्वालामुखी का दरारी उद्भेदन हुआ है, यानी कि जो ज्वालामुखी है हमारा कौन सा, एक तो है क्रेटिशियस, क्रेटिशियस और इओसिन काल, इओसिन काल, ठीक है। क्रेटिशियस और इओसिन काल में जो ज्वालामुखी थी, ठीक है, उसके आ, मतलब उसका उद्भेदन हुआ है, जिसका निकला हुआ ना, ना, लावा जो है नदियों घाटियों में भर गया है। वर्षा का जल पुनः इस निश्चित बेसाल्ट को अपरदित कर नदी की पुरानी घाटी को प्राप्त कर लिया, इसलिए इन्हें अध्यारोपित नदी कहा जाता है, ठीक है।
चलिए फिर आगे बढ़ेंगे और आगे अब डिस्कस करेंगे हम वृक्षाकार अपवाह प्रतिरूप को, यानी कि इंग्लिश में अगर हम बात करें तो डेंड्रेटिक DRAINAGE PATTERN, ठीक है। तो फिगर में आप देख भी पा रहे होंगे कि ये इस तरीके से कुछ होता है, यानी कि पेड़ की तरह ये होता है, इसीलिए इसको वृक्षाकार भी कहा गया है, ठीक है। इस तरीके का पैटर्न होता है। अब होता क्या है, जो प्रमुख जलधारा होती है और उसकी शाखाएं सभी दिशाओं में आकर मुख्य जलधारा से मिल जाती हैं, ठीक है। ये जो, ये जो पार्ट है ये मुख्य धारा है, ठीक है, और इसमें ये सब, ये देखो यहाँ से चला, यहाँ आके, यहाँ आके, यहाँ आके इसमें मिल गया। ऐसी कोई सी भी हम शाखा ले लें इसकी, तो वो आके कहाँ मिल रही है, ये मुख्य वाली जो रिवर है उसके अंदर आके मिल रही है। तो ये एक आ, कैसा इसका पैटर्न बन जाता है, वृक्षाकार या फिर डेंड्रेटिक टाइप का पैटर्न इसका बन जाता है, ठीक है। अगर हम बात करें इसमें कौन-कौन सी नदियां आ सकती हैं, ठीक है, तो इसमें गंगा है और गोदावरी है और कृष्णा है, ठीक है, तीन नदियां हैं ये। और इस पे जो क्वेश्चन था वो मैंने टेलीग्राम पर पोस्ट भी किया है। अगर आपने टेलीग्राम का चैनल हमारा यूज़ नहीं किया, अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, तो आप exam Guru sorry UPSSSC ka ADDA search करना टेलीग्राम पर, और यही सेम लोगो होगा वहाँ पर, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपको डेली बेसिस पे बहुत सारे MCQ पोस्ट किए जाते हैं जो आपकी प्रैक्टिस को इन्हेंस करेंगे, ठीक है, आपकी सॉरी आपकी प्रिपरेशन को इन्हेंस करेंगे, ठीक। नेक्स्ट है आयताकार प्रतिरूप, या फिर हम इसको इंग्लिश में कहते हैं रेक्टेंगुलर DRAINAGE PATTERN, ठीक है। तो वो कुछ इस तरीके का हमको देखने को मिलेगा, जैसे ये है रेक्टेंगुलर, देखो ये बन गया, ठीक है, ये आयताकार बन चुका है, ठीक है। तो इस तरीके का हमें पैटर्न देखने को मिलेगा। तो इसमें होता क्या है, इस प्रतिरूप का विकास प्राय वहां होता है जहां पर चट्टानों के जोड़ तथा संधियां आयत के रूप में होती हैं, जैसे कि ये, ठीक है, आयत के रूप में है, क्लियर। आयताकार संधियों के चारों तरफ जलधाराओं का विकास होता है, जैसे कि हमें ये दिख ही रहा है, ये चारों तरफ इसके जलधारा ही बह रही है, ठीक है, ठीक है। तथा नदियां समकोण पर मिलती हैं, तो बिल्कुल आयत आयत होगा तो आयत तो 90 डिग्री होती है, तो नदियां क्या हैं, समकोण पर मिलती हैं। तो ये बात इसमें नोट करने वाली है, नदियां समकोण पर मिलती हैं, इसको नोट डाउन कर लेना, ठीक है। आयताकार प्रतिरूप में क्या है, नदियां जो हैं समकोण पर मिलती हैं। अब इसके जैसे एग्जाम्पल देखें तो कौन कौन से हैं, कोसी है और बिंदियायन है, ठीक है, बिंदयन, ठीक है, ये नदियां इसमें है आयताकार में, क्लियर। चलिए फिर नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
अरीय अपवाह प्रतिरूप या फिर रेडियल DRAINAGE PATTERN, ठीक है। तो पिक्चर में जैसे कि शो हो रहा है कि एक सर्किल टाइप का है और यहाँ से धाराएं निकलना शुरू हो गई हैं, ठीक है। तो इसको रेडियल ड्रेनेज बोलते हैं। तो इस प्रणाली में क्या होता है, नदियां एक स्थान से निकलकर चारों तरफ प्रसारित होती हैं, ठीक है। यानी कि ये जो है वो मेन नदी है और यहाँ से चारों तरफ को ये नदियां निकल रही हैं, ठीक है। जैसे कि अगर मैं बात करूं सोन नदी, ठीक है, और महानदी, महानदी है, नर्मदा है, ये इसके एग्जाम्पल हैं, ठीक है। और या फिर हम कह सकते हैं जो रांची का पठार है ना, वहां से निकलने वाली नदियां जो हैं वो इसके एग्जाम्पल में है, ठीक है। एक चीज और है यहाँ पर, इसे अपकेंद्रीय अपवाह प्रतिरूप भी कहते हैं, ठीक है। यहां से अगर हम लिखें तो इसको अपकेंद्रीय या फिर सेंट्रीफ्यूगल, इंग्लिश में क्या कहते हैं, सेंट्रीफ्यूगल, सेंट्रीफ्यूगल, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल DRAINAGE PATTERN भी इसको कहते हैं, ठीक है। तो ये भी नोट करने वाली चीज है कि अगर क्वेश्चन पूछ ले कि अपकेंद्रीय अपवाह प्रतिरूप किसे कहते हैं, ठीक है, तो वो आपको दे देगा चार पांच एग्जाम्पल, जैसे वृक्षाकार अब्बा, आर्य अब्बा, ठीक है, पूर्वानुपाती अब्बा, तो इस तरीके से वो पूछ लेगा, तो हमें क्या कर देना है, आंसर यहाँ लगा देना है, ठीक है। या फिर ये भी पूछ सकता है कि आर्य को किसी और नाम से जानते हैं, ठीक है, तो अपकेंद्रीय यानी कि सेंट्रीफ्यूगल DRAINAGE PATTERN, ठीक। चलिए फिर नेक्स्ट मूव करते हैं, जलीय अपवाह प्रतिरूप यानी कि ट्रेलिस DRAINAGE PATTERN, और वो इस तरीके का हमें दिखाई देगा। इस प्रतिरूप का विकास जो है वो ढाल के अनुरूप विकसित प्रधान अनुवर्ती सरिता तथा उसकी सहायक सरिताओं के प्रवाह जल द्वारा होता है, ठीक है। मतलब ढाल के अनुरूप होता है इसमें, जैसे कि ये ऊपर से आ रही है तो ऐसे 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 चलते रहेगी, यहाँ से साइडों से इसके निकलते रहेंगे, ठीक है, क्लियर। बाकी इसका एग्जाम्पल देखें तो जो सिंह भूमि क्षेत्र है नदियों का, वो है इसका एग्जाम्पल सिंह भूमि क्षेत्र। नेक्स्ट है समान समानांतर अपवाह प्रतिरूप या फिर जिसको हम कहते हैं पैरेलल DRAINAGE PATTERN, ठीक है। तो पैरेलल इस तरीके का हमको दिखेगा, ये ये नदियां जा रही हैं, इसके ये पैरेलल एक निकल गई इधर को, ये पैरेलल निकल गई, ये निकल गई, ठीक है। तो इस तरीके से हमें ये पैटर्न देखने को मिलता है इन नदियों इस इन नदियों में। तो अगर हम देखें कि नदियां जो हैं वो एक दूसरे के समानांतर प्रभावित होती हुई यहाँ पर हमें दिख रही हैं, ठीक है। और प्रादेशिक ढाल का अनुसरण भी वो करती हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वो ढाल के विपरीत चलेंगी, ढाल का भी अनुसरण करती हैं और समानांतर भी होती हैं, ये बात हमें समझना है, ठीक है। नोट भी कर लेना चाहें इसको, ढाल के ढाल का अनुसरण करती हैं, ठीक है। इस तरह का जो प्रतिरूप होता है ना वो ढलुआ सागर तटीय मैदान या फिर क्वेस्टा मैदान पर अधिक होता है। कहां पर? क्वेस्टा क्वेस्टा मैदान पर ये अधिक होता है, या फिर ढलुआ, ढलुआ, ठीक है, ढलुआ या क्वास्टा मैदान पर ये अधिक होता है। जैसे पश्चिमी तटीय मैदान में इस तरह का अपवाह प्रतिरूप का विकास हुआ है, ठीक है। कहां पर विकास कहां हुआ है? पश्चिमी, ठीक है, पश्चिमी तटीय मैदान। तो ये बात नोट कर लेना, पश्चिमी तटीय मैदान पर इसका विकास हुआ है। किसका? समानांतर अपवाह प्रतिरूप का। चलिए नेक्स्ट है हमारा अंतःस्थलीय अपवाह या फिर इनलैंड DRAINAGE PATTERN, ठीक है, आठ नंबर है ये। तो राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र में अरावली अपवाह पर्वत माला से निकलकर विलीन हो जाने वाली नदियां अंतःस्थलीय अपवाह बनाती हैं। तो सीधे से हमें क्या याद रखना है, राजस्थान वाली जो है, राजस्थान, राजस्थान के मरुस्थली, मरुस्थली क्षेत्र में, ठीक है, ये ध्यान रखना है। इनलैंड DRAINAGE PATTERN कहाँ मिलेगा हमें? राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्र में, ठीक है। अच्छा, इसमें एक चीज और ऐड कर सकते हैं हम इसकी, हाँ एग्जाम्पल घग्गर है, ठीक है, घग्गर है, लूनी है, ठीक है, और सरस्वती है। ये तीन नदियां भी इसमें यहाँ पर आप एग्जाम्पल में नोट कर सकते हैं। बाकी ये मेन मेन मोटा मोटा जो है वो ये है राजस्थान का मरुस्थलीय क्षेत्र, घग्गर लूनी इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट पे बढ़ते हैं, नौ नंबर पे, अनुवर्ती अपवाह प्रतिरूप या फिर हम इंग्लिश में कहेंगे कॉन्सिक्वेंट DRAINAGE PATTERN, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, ये सरिताएं क्षेत्रीय धरातल के प्रारंभिक ढाल के अनुरूप प्रभावित होती हैं, यानी कि जो प्रारंभिक ढाल होगा उसी के अनुरूप ये प्रभावित होंगी। दूसरे शब्दों में अगर हम इसको समझें तो अनुवर्ती नदियां प्रादेशिक ढाल का अनुसरण करती हैं। किसका? प्रादेशिक, प्रादेशिक ढाल का अनुसरण करती हैं, इसका अनुसरण करती है, ठीक है। अगर हम बात करें तो ये पेरियार है जो केरल में है, ठीक है, पेरियार नदी इसका एग्जाम्पल, या फिर शरावती जो कर्नाटक में है, इस, ये इसका एग्जाम्पल, ठीक है। ये ऐसे भी पूछ लेता है ये कहाँ है, केरल में, ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, कर्नाटक, इनको पूछ लेता है ये नदियां कहाँ की हैं, ठीक है। तो ये दो पेरियार और शरावती जो है इसके एग्जाम्पल हैं। किसको अनुसरण करती हैं ये? प्रादेशिक ढाल को ये अनुसरण करती हैं। कौन? कॉन्सिक्वेंट DRAINAGE PATTERN वाली नदियां जो है, अनुवर्ती अपवाह प्रतिरूप वाली, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा परवर्ती अपवाह प्रतिरूप यानी कि सबसिक्वेंट DRAINAGE PATTERN.
ठीक, तो इसमें क्या होता है, अनुवर्ती सरिताओं के बाद, ठीक है, अनुवर्ती सरिताओं के बाद उत्पन्न तथा अपनातियों या कटकों, यानी कि कटक मतलब रिज, ठीक है, रिजेस जो होते हैं, के अक्षों का अनुसरण करने वाली नदियों को इस प्रतिरूप में रखा जाता है। जैसे अगर हम बात करें चंबल की, केन है, ठीक है, सिंधु है और बेतवा है, ठीक है, और सोन है लास्ट, ठीक है। अच्छा, एक चीज और मैंने ये क्वेश्चन एक डाला था कि जो नॉर्थ की तरफ यानी कि उत्तर की दिशा में जो नदियां बहती हैं वो कौन सी हैं, ये टेलीग्राम पर क्वेश्चन डाला था। तो ये पांचों की पांचों जो हैं वो उत्तर की तरफ मूव करती हैं, ठीक है, इनका जो बह धारा जो है वो उत्तर की तरफ बहती है ये, ठीक है। चंबल, केन, सिंधु और बेतवा, ये पांचों की पांचों क्या है, उत्तर की तरफ भी चलती हैं। और ये किसका एग्जाम्पल है, सबसिक्वेंट DRAINAGE PATTERN, यानी कि परवर्ती अपवाह प्रतिरूप का ये एग्जाम्पल है, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट है इलेवन नंबर, क्रमहीन अपवाह प्रतिरूप या फिर इनसिक्वेंट DRAINAGE PATTERN. अब इसमें क्या होता है, जब कोई नदी अपनी प्रमुख शाखा से विपरीत दिशा से आकर मिलती है, यानी कि मान लो कि ये कोई आ रही है, ठीक है, ये कोई आ, मतलब मेन है, ठीक है, अब यहाँ से कोई दूसरी नदी आ रही है और इसके विपरीत आ रही है, यहाँ आके इसमें मिल गई, ठीक है, ये कहना चाह रहा है जब कोई नदी अपनी प्रमुख शाखा से विपरीत दिशा से आकर मिलती है तब क्रमहीन या अक्रमावर्ती अपवाह प्रतिरूप का विकास हो जाता है। अब जैसे कि ब्रह्मपुत्र में मिलने वाली जो सहायक नदियां हैं कौन कौन सी, दिहांग है, <clears throat> दिबांग है और लोहित है, ये सारी क्या है, इस क्रमहीन अपवाह प्रतिरूप का एग्जाम्पल है, या फिर हम कह सकते हैं इनसिक्वेंट DRAINAGE PATTERN का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये निकली तो होगी इसी से मुख्य, क्योंकि इसने जो हमारे थ्योरी है उसमें यही लिखा हुआ है कि जब कोई नदी अपनी प्रमुख शाखा से प्रमुख शाखा से विपरीत दिशा से आकर मिलती है, प्रमुख शाखा से, ठीक है, ये इसकी प्रमुख शाखा यानी कि यहीं कहीं से निकला इसी का पार्ट है और ये आके इसकी विपरीत दिशा से आके मिलती है, ठीक है, ऐसे मान लो इसको, तो इसको हम क्या कहेंगे, क्रमहीन अपवाह प्रतिरूप या फिर इनसिक्वेंट DRAINAGE PATTERN, ठीक है। एग्जाम्पल हमारे पास है दिहांग, दिबांग और लोहित, तीन एग्जाम्पल हैं, ठीक है। इसको सही से लिख दूं, एक्चुअली क्या है, हिंदी की राइटिंग बहुत गंदी है। <clears throat> नेक्स्ट है खंडित अपवाह प्रतिरूप या फिर इंटरमिटेंट DRAINAGE PATTERN. अब इसमें क्या होता है, उत्तर भारत का जो विशाल मैदान में पहुंचने से पहले भाबर क्षेत्र में विलीन हो जाने वाली नदियां जो हैं वो खंडित या विलुप्त अपवाह का निर्माण करती हैं, ठीक है। यानी कि मतलब आ, जो विशाल मैदान है वहां तक पहुंच नहीं पाती हैं, जो उत्तर भारत का हमारा विशाल मैदान है वहां तक नदियां नहीं पहुंच पाती हैं और उससे पहले ही भावर में जाके एंड हो जाती हैं, तो उनको क्या कहते हैं, खंडित या विलुप्त कहते हैं, ठीक है।
चलिए फिर नेक्स्ट है हमारा थर्टीन नंबर, मालाकार अपवाह प्रतिरूप, या फिर इंग्लिश में अगर हम कहें तो ब्रेडेड DRAINAGE PATTERN, ठीक है। तो जैसे कि आप ये देख रहे हैं तो ये उसी का एग्जाम्पल है, एक नदी जो है वो बह रही है, ठीक है, और ये वाइट वाइट आपको कुछ दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है, पानी सा नहीं लग रहा है, ठीक। चलिए फिर इसको समझते हैं क्या होता है ये। देश की अधिकांश नदियां समुद्र से मिलने से पहले अनेक शाखाओं में विभाजित होकर डेल्टा बनाती हैं, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, <clears throat> गुम्फित या फिर मालाकार। इसका दूसरा नाम भी क्या है, गुम्फित, ठीक है, मालाकार को हम गुम्फित भी कहते हैं, ठीक है, जिसे गुम्फित या मालाकार अपवाह का निर्माण होता है। जैसे गंगा तथा ब्रह्मपुत्र की जो निचली घाटी है वहां से जो नदियां प्रभावित हो रही हैं वो इसके एग्जाम्पल हैं, ठीक है। तो यहाँ एग्जाम्पल ले लेते हैं, गंगा और ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र की निचली, की निचली घाटी, घाटी में प्रवाहित नदियां, ठीक है, तो इसको मालाकार अपवाह प्रतिरूप या फिर ब्रेडेड DRAINAGE PATTERN कहते हैं। चलिए फिर नेक्स्ट है और लास्ट है ये हेरिंग अस्थि अपवाह प्रतिरूप या फिर हेरिंग बोन DRAINAGE PATTERN, ठीक है। अब यहाँ पर अस्थि यानी कि बोन से नाम आया है, जैसे कि हमने वृक्षाकार में देखा था तो वो वृक्ष जैसा था, ऐसी ही ये जो हमारी पसली होती है ना, ठीक है, शुद्ध भाषा में उस तरीके से है ये, ठीक है, ये पसलियां यहाँ से निकली हुई हैं, तो इस तरीके से होती है। अब क्या होती है ये अपवाह प्रतिरूप जो है वो पसली प्रतिरूप यानी कि रिब पैटर्न पर होता है। कौन से उस पे, रिब पैटर्न पर, ठीक है, पसली प्रतिरूप भी बोलते हैं इसको इंग्लिश हिंदी में, ठीक है। अगर किसी को ना पता हो तो अब याद कर लो उस टाइम, पसली प्रतिरूप हमारे जो हड्डियां होती है ना पेट में, जो जिसको पसली बोलते हैं, तो उसी के तरीके का है ये, पसली प्रतिरूप भी कहते हैं, ठीक है। अब है क्या इसमें, इसमें जो ढाल है, ठीक है, ढाल वाली पर्वत श्रेणियों के मध्य जो है विस्तृत चौड़ी घाटियां वाले भागों में होता है, ठीक है। इसका विकास जो है कहाँ पे होता है, जो ढाल वाली पर्वत श्रेणियां हैं, चौड़ी घाटी वाली, ठीक है, उसमें होता है। जैसे इसके एग्जाम्पल देखें तो हमें देखने को मिलता है झेलम, ठीक है, झेलम नदी का जो ऊपरी भाग, इसमें इस तरह का प्रतिरूप विकास हुआ है, ठीक है। झेलम का जो ऊपरी भाग है उसमें इसका बहुत तेजी से विकास हुआ है, ठीक है। हिमालय में पश्चिम से पूरब दिशा में फैली घाटियों में इस अपवाह प्रतिरूप का अभिवार भी हुआ है, ठीक है। कहां पर, हिमालय में पश्चिम से पूरब, ठीक है, कहाँ पर अभिवाह हुआ है इसका? हिमालय में पश्चिम से पूरब। ठीक है, तो हमें बस इतना ही याद रखना है कि इसका अभिवाह कहाँ हुआ है, पश्चिम से पूरब। ठीक है, तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को प्लीज लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।